Hello dear students, welcome to my channel Excellent English Zone. आज हम पढ़ने वाले हैं नाइन्थ क्लास का fifth lesson the snake and the mirror, जिसके हम शॉर्ट आंसर्स कवर करेंगे। तो इस वीडियो में हम इस लेसन के इम्पोर्टेंट शॉर्ट आंसर्स देखेंगे जो बहुत ही इजी लैंग्वेज में लिखे हुए हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। तो हमारा फर्स्ट शॉर्ट आंसर होगा, when did the incident regarding the take place. जो घटना है वो कहाँ घटित हुई, हमें बताना है। ये जो डॉक्टर के साथ जो घटना घटित हुई वो कहाँ घटित हुई। आंसर होगा हमारा the incident took place in the rented house at night about ten o'clock when he returned to his room after having meal at the restaurant. ये घटना किराए के घर में रात के दस बजे घटित हुई, जब वह यहाँ पर ही डॉक्टर के लिए आया हुआ है, जब डॉक्टर रेस्टोरेंट से भोजन करके लौटा था, तब ये घटना घटित हुई। ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है हमारा, what kind of a room did the narrator live in. Narrator किस प्रकार के कमरे में रहता था। यहाँ पर नैरेटर डॉक्टर के लिए आया है। आंसर हमारा होगा the doctor's room was a small rented room. Doctor का कमरा एक छोटा सा किराए का कमरा था। It was not electrified, इसमें विद्युत प्रकाश नहीं था। It was an outer room with one wall facing the open yard. यह एक सिंगल कमरा था, बाहर का कमरा था, जिसका जो खुले हुए आंगन को खुलता था। It had a tiled roof with long supporting gables that rested on the beam over the wall. इसकी जो छत थी वो पत्थर की थी, जिसमें जो बीम के लट्ठों पर सपोर्टेड थी। There was no ceiling, कोई छत नहीं थी। There was a regular traffic of rats to and fro the beam. Beam पर चूहों का लगातार ट्रैफिक हो रहा था, इधर से उधर चूहे दौड़ रहे थे। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। इसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन जो है, why did the narrator live in a small poor house. Narrator एक छोटे से गरीब घर में क्यों रहता था। आंसर है the narrator lived in a small poor house because his earning were meagre. वह इसलिए गरीब घर में रहता था क्योंकि उसकी अर्निंग जो थी बहुत ही कम थी। He had just set up medical practice. उसने अभी अभी मेडिकल प्रैक्टिस स्टार्ट की थी।
So he had not enough money, इसलिए उसके पास पर्याप्त पैसा नहीं था। He had only sixty rupees, उसके पास केवल सिक्सटी रुपीज़ ही थे। ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है। इसके बाद हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, what possessions did the doctor have in his room? Doctor अपने कमरे में क्या-क्या रखे हुए था या क्या वस्तुएँ डॉक्टर के कमरे में रखी हुई थी? आंसर है हमारा, doctor had about sixty rupees in his suitcase. Doctor के सूटकेस में साठ रुपए थे। Along with some shirts and dhotis, उसके साथ साथ सूटकेस में कुछ शर्ट्स थी और धोतीस थी। Also possessed one solitary black coat, और उसके पास एक इकलौता ब्लैक कोट था which he was bearing, जिसे वो पहने हुए था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनेगा, what kind of women did the doctor decide to marry and why? Doctor ने किस प्रकार की महिला से शादी करने का निश्चय किया और क्यों? आंसर है, the doctor decided to marry a fat woman because he thought that if he made some silly mistake and needed to run away, she should not be able to run away and catch him. वह उसे पकड़ने की योग्य नहीं हो सकेगी और उसके पीछे दौड़ नहीं पाएगी। तो यही कारण है कि वह मोटी महिला से शादी करना चाहता था या शादी करने का डिसाइड किया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, how did the doctor react to the snakes landing on him? Doctor ने snake के उसके ऊपर लैंडिंग करने पर क्या रिएक्ट किया, मतलब डॉक्टर ने क्या रिएक्ट किया जब snake उसके ऊपर गिरा? आंसर होगा हमारा, as soon as the doctor saw the fat snake wriggled over the back of the chair. जैसे ही डॉक्टर ने उस काले सर्प को चेयर पर, चेयर के पीछे रिंगल होते हुए देखा and landed on his shoulder, और अपने कंधे पर उतरते हुए देखा, he was petrified, वह जड़वत हो गया। He neither jumped nor trembled nor cried out, वह ना तो कूदा, ना कांपा, ना ही चिल्लाया। He sat there holding his breath like a stone image without any motion. बिना किसी गति के, बिना हिले डुले वह एक पत्थर की मूर्ति की तरह सांस रोककर बैठा रहा। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, why did the snake leave the doctor's arm? Snake ने डॉक्टर के आर्म को, भुजा को क्यों छोड़ दिया? आंसर होगा हमारा, the snake left the doctor's arm because it saw its reflection in the mirror. Snake ने डॉक्टर की भुजा को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उसने अपना रिफ्लेक्शन मिरर में देखा and was fascinated by it, और इससे आकर्षित हो गया। And so wanted to enjoy its own reflection, reflection by having a closer look, और इसलिए वह अपने रिफ्लेक्शन को और पास जाकर एंजॉय करना चाहता था।
तो इस वजह से डॉक्टर के आर्म को snake ने छोड़ दिया। ये आंसर भी हमारा कंप्लीट होता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, How did the snake change the writer's opinion about himself? किस तरह से snake ने लेखक के विचारों को बदल दिया? आंसर होगा हमारा, the writer was proud of being a doctor. Writer को अपने डॉक्टर होने का बहुत गर्व था। Coming face to face with the snake made him humble. Face to face snake को देखकर वह विनम्र हो गया। He thought he was only a poor and stupid doctor. और उसने सोचा कि वह तो बहुत ही बेचारा और स्टूपिड सा डॉक्टर है। Who should not be proud of his profession, जिसे अपने प्रोफेशन पे घमंड नहीं करना चाहिए। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है। आपने समरी में पढ़ा होगा किस तरह से वो अपने आप को बार बार मिरर में देखकर कहता था आखिर मैं डॉक्टर हूँ, तो सर्प के गिरने से उसके सारे विचार चेंज हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा होगा, Why did the doctor run away to his friend's house? Doctor अपने मित्र के घर क्यों भागकर गया? तो आंसर होगा आपका, When from writer's arm the snake slithered into his lap, crept into the table and then moved towards the mirror. जब लेखक के हाथ से सर्प खिसक कर उसकी गोद में गया और क्रैप करते हुए टेबल पर पहुंचा और मूव्ड टुवर्ड द मिरर, और मिरर के पास चल, मिरर के पास तक गया। The writer got up from the chair, तो लेखक चेयर से उठा and leapt into the yard, और आंगन को दौड़ा and ran to his friend's house to save his life, और अपनी लाइफ को बचाने के लिए वह अपने फ्रेंड के घर भागा। इस तरह से ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन हमारा है, What made the doctor utter death lurked four inches away? किस तरह से डॉक्टर ने यह कहा कि मृत्यु उसके चार इंच दूर ही थी? तो इस क्वेश्चन में हमें एक्सप्लेन करना है कि जब डॉक्टर के ऊपर सर्प गिरा तो वो किस तरह से महसूस कर रहा था, उसे क्यों लग रहा था कि मृत्यु उसके सामने ही खड़ी है, चार इंच दूर ही है। तो ये आंसर हमें राइट करना है। आंसर होगा हमारा, the doctor was under the grip of the snake. Doctor सर्प की ग्रिप में था and sat motionless as a statue, और स्टेच्यू की तरह मोशनलेस बैठा हुआ था। His body was inactive, उसकी बॉडी इनएक्टिव थी, but his mind was completely active, लेकिन उसका माइंड कंप्लीटली एक्टिव था। He knew very well that, वह अच्छे से जानता था कि snake would bite him at the slightest movement, हल्की सी गति में ही, हलचल में ही सर्प उसे काट लेगा।
That is what made his utter these words और इसी वजह से डॉक्टर ने ये शब्द कहे। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है और इस लेसन के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.